बारत और बांगलादेश के भी दूसरा टी-20 मुकाबला राजकोट में खेला गया जिससे टीम इंडिया ने आठ विकेट से जीत लिया रोहिच शर्मा ने कप्तानी पारी खेलते हुए 43 के दो पर 85 रन ठोक दिये जिसके लिए उन्हें मान अफ दू माच अबॉर्ड मिला उन्हें बड़ी गलती कर डाली जिसके लिए उनकी खुब आलोचना हो रही है लोग उनसे पूर्फ कप्तान महिंदर सिंग धुनी से पाट लेने का काम कह रहे हैं ऐसे में हम आपको इस खास रिपोर्ट में बताने जा रहे हैं कि रिशब पतन तें ऐसी कौन सी गलती कर दी जिसके बाद लोगों को दोनी की याद आगी दरसल टिम इंडिया ने टॉस जीत कर बांगलादेश को पहले बल्लेबाजी के लिए बुलाया बांगलादेश ने शांदार शुरुवात की और भारती गेंदबाजों को कूप पिटाई की मैच के चटवे ओवर में युजवेंदर चेहल की गेंद पर लेटर अंदास ने आगे बढ़कर शॉट खेला पंद के पास आउट करने का पूरा मौका था लेकिन उनकी घलती से दास को जीवनदान मिल गया दरसल पंद ने स्टंपिंग तो कर दी और लोगों की नजर में वो आउट भी थी लेकिन जब थर्ड अंपायर ने देखा तो दास को नौट आउट दिया गया क्योंकि पंद ने विकेट के आगे से गेंद को पकड़ा था उनकी इस खलती से ना सिर्फ बल्लेबास नौट आउट दिया गया बलकि फ्री हिट भी दी गई उनकी इस भूल को देखकर कप्तान रोहिट शर्मा भी घुसा गया दूर से वो पंद को चिलाते हुए देखे गए भारत ने दूसरा T20 इंतराश्टी मैच में बांगलादेश को आठ विकेट से हराकर तीन मैचों की श्रंखला एक एक से तो बराबर कर ली बांगलादेश के 154 के लक्ष का पीछा कर रहे है भारत ने 4.2 और 6 रहते दो विकेट पर 154 रक मनाकर आसान जीत दर्श की दूसरा T20 मुकाबला नागपुर में रविवार को खेला जाएगा ANP Newsroom की रिपोग